मुझे तो याद है कि जब मैं पिछले दिनों वहाँ दौरा किया था, तब भी मैंने इस पानी की समस्या बड़ी गंभीर समस्या देखी थी। और मैं मानता हूँ कि अगर हम वाटर मैनेजमेंट में सफलतापूर्वक आगे बढ़ते हैं, आप जानते हैं गुजरात में 10 साल में 7 साल अकाल पड़ता है। गुजरात का बहुत सारा भूभाग एक प्रकार से रेगिस्तान जैसा है। तो हमारे सामने बड़ी चुनौती थी और गुजरात सरकार का काफ़ी बजट पानी के लिए ही खर्च करना पड़ता था। और पिछले 15 साल में पानी को लेकर के इतना काम किया गया, आप हैरानी होंगे कि पाइपलाइन से 900-900 किलोमीटर पाइप पानी ले जाना पड़ा है। तो राज्य सरकार ने तय किया कि ऐसे इलाके हैं वहाँ सबसे पहले पानी का प्रबंध करना चाहिए, बारिश का एक बिंद बूंद बूंद रोकना चाहिए और अगर उस चीज़ों पर बल देते हैं तो हम बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं। मुझे विश्वास है कि आपने जो चिंता जताई है, अब वर्तमान राज्य सरकार से तो आप कुछ भरोसा ही नहीं कर सकते। उनका तो एक निश्चित इलाके में ही उनका इंटरेस्ट है और वो इंटरेस्ट क्यों है वो आंध्र के लोग मुझसे ज़्यादा जानते हैं। और इसलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं उसमें <laughs> खुद उलझूँ, आप लोग भली भांति जानते हैं कि वो क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। और इसलिए भारत सरकार की प्राथमिकता यही रहेगी कि rain water harvesting, water conservation, पानी कैसे बचाना, एग्रीकल्चर के को कैसे बल देना। और वहाँ ये आपका क्षेत्र ऐसा है कि जहाँ मिनरल्स भी बहुत हैं और इसलिए भारत सरकार ने एक योजना बनाई है कि जो मिनरल माइन से इनकम होती है उसका कुछ परसेंटेज उसी जिले के डेवलपमेंट के लिए उपयोग करना। और उसके कारण आज ऐसे इलाके बैकवर्ड, क्योंकि हमारे मिनरल्स वगैरह ज़्यादातर इस बैकवर्ड इलाकों में है, उनको ये पैसे सीधे डिस्ट्रिक्ट को मिलते हैं। मैं नहीं जानता हूँ कि आंध्र प्रदेश इसको क्या कर रहा है, क्योंकि मेरे पास काफ़ी शिकायतें वहाँ से आती रहती हैं। लेकिन अगर हम कार्यकर्ता जागरूक रहते हैं और जागरूक रह करके उनकी समस्याओं को उजागर करते हैं, लगातार जनसंघर्ष करते रहते हैं, तो राज्य सरकार को आप भली भांति मजबूर कर सकते हैं। और जो बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट के लिए भारत सरकार इतने पैसे देता है, आप हैरान होंगे, हिसाब ही नहीं दे रहे हैं। हम मांग रहे हैं कहाँ खर्चा किया, कैसे किया, उसका जरा यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट लाइए, वो भी नहीं दे रहे हैं। तो ये वहाँ पर आरटीआई पूछने चाहिए, जन आंदोलन खड़ा करना चाहिए। अगर इन सारी बातों को करेंगे तो मुझे विश्वास है कि ये जो इलाका आपका बैकवर्ड है, जिसको मैं भली भांति परिचित हूँ, उसमें से हम एक नई शक्ति बनकर के उभर सकते हैं। जहाँ तक जैसे राम राव ने कहा कि भाई राजनीतिक दृष्टि से तो बहुत अच्छा माहौल है, कार्यकर्ता बड़े उत्साह में है, उमंग में है, तो मुझे विश्वास है वो मेहनत भी रंग लाएगी। लेकिन आपका जो जज्बा है, आपका उत्साह है और इस क्षेत्र के विकास के लिए जो आपकी चिंता है, यही भारतीय जनता पार्टी की सबसे बड़ी पूंजी है।